पुछा गया है कि सूर्य और प्रतवी के बीच जो अधिक्तम दूरी है वो कब होती है यानि सूर्य और प्रत्वी की बीच की जो अधिकतम दूरी होती है वो कब होती है 4 जुलाई को, 30 जन्वरी को, 22 दिसंबर को या 23 सितंबर को तो कमेंट करके बताइए कि इसका right option क्या होगा और खुद analyze भी कीजिए कि आप कितने questions सही कर पा रहे हैं तो यहाँ जो आपका right answer हो जाएगा, वो हो जाएगा 4 जुलाई जी हाँ guys, सूर्य और प्रत्वी के 20 अधिकतम दूरी होती है 4 जुलाई को तो यहाँ A option सही है, नेस question देखते हैं नेस question पूछ रहे हैं कि सूर्य और प्रत्वी के बीच की नियुनतम दूरी पहले question में क्या था, इसे उपर वाले में अधिकतम दूरी पूछा गया था लेकिन इसमें नियुनतम दूरी, यानी सबसे कम दूरी के बात की गई है कब होती है, 14 जुलाई को, 13 जन्वरी को, 3 जन्वरी को, या 23 सतंबर को comment करके बताएं कि इसका right answer क्या हो जाएगा, इसका जो आपका right answer हो जाएगा, वो हो जाएगा C नंबर यानी 3 जन्वरी को, सूर्य और प्रत्वी के बीच की जो दूरी होती है, वो सबसे कम होती है इस question देखते हैं, इस question ने पूँच रहा है कि किस तीठी को, यानी किस डेट को दिन और रात बराबर होते है 21 March को, 23 December को, 22 सितंबर को, या A और C दोनों को तो right answer क्या हो जाएगा इसका, इसका right answer हो जाएगा आपका D नंबर 21 March और 22 सितंबर को, दिन और रात बराबर होते है तो यहाँ आपका D option सही हो जाएगा, इस question देखते है इस question पूच रहाएगी, चंदर ग्रहन का कारण क्या है, यानी जो चंदर ग्रहन होता है उसका क्या कारण है, किस वज़े से होता है प्रत्वी इम सूरी के बीच चंदरमा का आना, प्रत्वी इम चंदरमा के बीच सूरी का आना, या इन में से कोई भी नहीं तो इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट असर हो जाएगा, सूरी इम चंदरमा के बीच प्रत्वी आ जाती है तो उसे कहते हैं चंदर्मा किसके प्रकास से प्रकासित होता है सूरी के प्रकास से प्रकासित होता है जब सूरी और चंदर्मा की बीज प्रत्वी आ जाएगी तो सूरी का प्रकास चंदर्मा पर पड़ेगा नहीं दो इस question ने पूछ राया कि सूरी ग्रहन का कारण क्या है या नि समझ लिया लेकिन سूरी ग्रहन का क्या कारण है निल समэтम सूरज करले हैं, या इन में से कोई भी नहीं तो इसमें जो ऐ आप्षिण वो साही हो जाएगा कि जो प्रत्वी और सूर्य के बीच चंद्रमा आ जाता है तो उसे हम कहते हैं सूर ग्रहन तो सूर ग्रहन की कंडिशन ये हो जाएगी और ये कोश्चन प्रिवियस एर के कोश्चन पेपर में भी आए हुए है तो इस बार भी आने के चांसिस हैं तो ध्यान से पढ़िए जितने भी कोश्चन में आपको करा रहे हुँ सभी एक्जान के पॉइंटों से बहुत इंपॉर्टेंट है इस कोश्चन देखते हैं इस कोश्चन में पूछ रही कि मद्रात्रि का सुर्य कहाँ दिखाई देता है? तो यहाँ सी ऑप्षन करेक्ट है इस कोश्चन देखते हैं इस कोश्चन में पूछ रहे हैं कि भूमत रेखा पर प्रथवी का व्यास कितना है? लगभग कितना है एक्चुल तो नहीं बताया जा सकता लेकिन लगभग बताया जा सकता है तो ही आपसे पूछ रहा है कि भूमद रेखा पर प्रत्वी का व्यास लगभग कितना है 25,000 km, 20,000 km, 12,800 km ये 6,400 km तो राइट आप्शन क्या हो जाएगा इसका इसका राइट आप्शन सी हो जाएगा तो भूमद रेखा पर प्रत्वी का व्यास है वो लगभग 12,800 km है नेक्स कोश्चन देखते हैं नेक्स कोश्चन पूच रहा है कि प्रधान मध्यान रेखा किस स्थान से होकर गुजरती है यहीं जो प्रधान मध्यान रेखा है वो किस स्थान से गुजरती है सिडिनी से, मेलबॉर्न से, बर्खोयान से या ग्रीन विच से तो इसका right option क्या हो जाएगा इसका right option हो जाएगा green which जो मध्यान रेखा गुजड़ती है प्रधान मध्यान रेखा वो green which से होकर गुजड़ती है तो यहाँ D option सही है इस question देखते हैं इस question पूछ रहा है कि एक देसांतर से दूसरे देसांतर के बीच कितना समय अंतराल होता है 15 minute, 12 minute, 10 minute यह 4 minute तो इसका right option क्या है इसका right option हो जाएगा D 4 minute कि एक देसांतर से दूसरे देसांतर के बीच को जो समय अंतराल होता है वो होता है 4 minute तो इस question का D option एकदम correct है इस question फोकस करते है जिसमें पूछा गया है कि द्रुवों की तरफ जाने पर आच्छांस रेखाओं के व्यास की प्रकति कैसी होती है स्थिर रहती है, घटती है, बढ़ती है या इन में से कोई नहीं तो इसका right option क्या होगा? इसका right option हो जाएगा घटती है जब द्रुवों की तरफ जाते हैं तो आच्छांस रेखाओं के जो व्यास की प्रकति होती है वो कैसी होती? घटती जाती है, जाने के साथ साथ जैसा हम उनके नजदीक पहुँचते जाते हैं इस question देखते हैं इस question पूछ रहा है कि किस ग्रह को प्रतवी की बहन कहा जाता है? यह मैं आपको इस टार्टिंग में बता चुकी हूँ, इस वीडियो में नहीं बताया लेकिन जियोग्राफी सीरीज की जो वीडियो चल रही है उसमें यह question मैं आपको डिस्क्राइब कर चुके हूँ कि किस ग्रह को प्रतवी की बहन कहा जाता है? सनी को, मंगल को, बुद्ध को या सुक्र को? तो right option क्या है इसका? इसका right option हो जाएगा सुक्र सुक्र ग्रह को प्रत्वी की बहन या प्रत्वी की भगिनी भी कहा जाता है तो D option सही है नेस question देखते हैं नेस question पूछ रहा है कि प्रत्वी से निकटम दूरी पर ग्रह है यानि प्रत्वी से जो सबसे नजदी ग्रह है वो कौन सा है बुद्ध है, सुक्र है, मंगल है या सनी है तो यहां भी आपका सुक्र हो जाएगा कि जो प्रत्वी से निकटम दोरी पर ग्रहा है वो है सुक्र और सुक्र को प्रत्वी की भगनी इस वज़े से कहा जाता है क्योंकि दोनों का आकार लगभग सेम है यानि सुक्र का आकार, प्रत्वी के ही आकार जितना है इस वज़े से इसे प्रत्वी की बहन भी कहा जाता है, तो यहाँ भी औप्शन सही है, नेश कुछन देखते हैं मैं इस कुछ ने पूछ रहे हैं कि प्रत्वी की अनुमानित आयू कितनी है यानि कोई भी वस्तो हो कोई भी जीव हो सबकी एक नियुमित आयू होती है आयू शीमा है तो वही पूछ रहा है कि प्रत्वी की अनुमानित जो अनुमान लगाया है वज्यानिकों ने वह अनुमा आयू कितनी है 4.6 और ले यह 3.6 और अपर फ़ाएडवी की 4.6 और लेके conflict ग्रेट, बेसाल्ट, निकल यह डायोराइट, यहां राइट अंसो जो हो जाएगा आपका वो है आपका निकल, जो प्रत्वी की केंदर में पाया जाने वाला चुम्बी की पदार्थ है वो है निकल, तो यहां C option correct है, प्रत्वी की उपरी परत को क्या कहा जाता है, mental, भूपरपटी, क्रोड या इन में से कोई नहीं तो right option बताइए इसका right option क्या होगा B option साही हो जाएगा कि प्रत्वी की जो उपरी परहत है उसे हम कहते है भूपरपटी या crushed इस question पर focus करते हैं जिसमें पूछ रहा है कि प्रत्वी में कौन सा तत्तो सरवाधिक मात्रा में पाया जाता है calcium, loha, silicon या oxygen तो right option क्या हो जाएगा इसका इसका right option हो जाएगा oxygen यानि इन सब में अगर हम पूरा overall बात करें तो nitrogen सबसे ज़्यादा पाया जाता है प्रत्वी में लेकिन अगर इन चारों में बात करें हैं तो इन चारों में से oxygen सबसे ज़्यादा पाया जाता है प्रत्वी में तो D option सही है इस question देखते हैं इस question पूछ रहा है कि प्रत्वी के लगभग कितने प्रतिसत भाग पर इस्थल है यानि ऐसा कितना प्रतिसत भाग है जहाँ जल नहीं है सिर्फ इस्थल है 29%, 49%, 31%, 41%, 41% तो right option क्या होगा इसका इसका right option हो जाएगा 29% प्रत्वी का लगभग 39% भाग ऐसा है जहाँ पर इस्थल है तो यहाँ A option correct है इस question देखते हैं इसमें पूछ रहा है कौन कायांतरी चट्टान है ग्रेनाइट, सैल, संगमरमर या बेसाल्ट तो यहाँ C option correct है कि जो संगमरमर है वो कैसी परत है वो आपकी कायांतरी चट्टान मानी जाती है तो यहाँ आपका C option इकदम correct हो जाएगा इस question पर focus करते हैं इस question पूछ रहा है कि धरातल की जिस स्थान पर सर्वरप्रथम भूकंप का अनुभव किया जाता है वो क्या कहलाता है यानि प्रतवी का जो स्थान जिस पर सबसे पहले भूकंप का अनुभव किया जाता है उसे क्या कहते हैं भूकम्प मूल, भूकम्प अधिकेंद्र, भूकम्प केंद्र या इन में से कोई भी नहीं तो इसका right option क्या होगा इसका right option होगा भूकम्प अधिकेंद्र कि धरातल के जिस स्थान पर सर्वर प्रिथम भूकम्प का अनुभव किया जाता है वो कहलाता है भुकंप अधी केंद्र ने इस कोष्चिन पर फूकस करते हैं अने इसकोष्चिन ने पूच रहे हैं कि धराथ वही सेम कोष्चिन है इसदे पूच रहे कि विश्चु की सरवादिक भुकंप निन में से किस पेटी में आते हैं? हिंद महासागरी पेटी बद्ध महासागरी पेटी परिप्रिशांत महासागरी पेटी या इन में से कोई नहीं तो इसका राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा इसका जो सी ऑप्शन हो एकदम करेक्ट हो जाएगा कि जो परिप्रिशांत महासागरी पेटी है वहाँ पर सरवा बूरम के बWORKंप की तेवरता सापेचिक आदर्था वर्शा की मात्रा या तॉ आपको भूकंप गटकी तीवरता एकि Summit की ऊते हैं यानि जो भुकंपी तरंगे होते हैं उसे मापने कांधियंत्र क्या होता है बैरोग्राफ, क्लाइमोग्राफ, सीस्मोग्राफ यह इन में से कोई नहीं तो यहां जो राइट आप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका सीस्मोग्राफ की जो भुकंपी तरंगे होती है वो स अस्ट्रेलिया महादिव एक ऐसा महादिव फें जहां एक भी जौला मुखी नहीं है तो डी अप्शन एक दम करेक्ट है लेस्ट कोश्चन देखते हैं लेस्ट कोश्चन पूछ रहे कि विस्टू का सबसे उंचा जौला मुखी कोटो-पैक्सी कहां इस्थी थे आपसे यहां का राइट अंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एक्वेडोर विस्व का सबसे उंचा ज्वाला मुखी को टो पैक्सी एक्वेडोर में इस्थित है तो यहां B option करेक्ट है इसको देखते हैं इसमें बूछ रहा है कि किसे प्रकति का सुरच्छा वॉल्व कहा जाता है ज्वाला करेते हैं इस करेक्डल में तो किया करना हैँ अगरा है सा wr k ad P mor मैंने गलत question read कर दिया इसमें यह पूशा है कि कौन सा युग में सुमेलित नहीं है यानि चार में से तीन सही मैच है लेकिन एक सही मैच नहीं है तो वही आपको find out करना है तो जो इटना जौला मुखी है उसका इस्थान इटली है एकदम सही है फ्यूजी यामा का जापान है ये भी एकदम करेक्ट है पोपा का म्यामार है ये भी एकदम करेक्ट है लेकिन क्रॉकाटोवा का मलेशिया है ये सही नहीं है क्रॉकाटोवा जो जो जोला मुखी हो मेलेशिया में नहीं है तो इस question के विहाब पर D option आपका सही हो जाएगा और बाकी के सब सही मैज्ड है इसकोशन देखते हैं इसकोशन पूछा है रॉकीज, एंडीज, एटलस, आलपस, हिमाले आदी किस प्रकार के परवत हैं वलिद परवत हैं आउसिस्ट परवत हैं ब्लॉक परवत हैं यह जो अला मुखी है तो राइट आप्शन क्या होगा इसका इ माउंट एवरेस्ट कहां इस्तित है भारत में, पाकिस्तान में, नेपाल में या तिबबत में तो यहां जो आपका राइट आपसर हो जायगा वह जाएगा आपका D जो लोयस का पठार है वो पवन करत है यानि पवनों के द्वारा बना हुआ है तो इस वीडियो में हमने टोटल 29 कोश्चंस डिसकस किये हैं 90 कोश्चंस नहीं है इसमें 90 नमबर कोश्चंस नहीं है जो अगले वीडियो में आपको मिल जाएगा तो नेक्स जो पार्ट आएगा उसमें हम नेक्स फर्दर 30 कोश्चंस डिसकस करेंगे तो आप कमेंट करके जरूर बताएं कि इनमें से आप कितने कोश्चंस सही कर पा रहे हैं अगर आप कोश्चंस सीरीज सॉल्व कर रहे हैं जो मैं आपको करा रहे हूं तो आप खुद एनल कर रहे हैं जो आपको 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 कर रह